युवाओं में हतियारू का प्रदर्शन पारिशानी का सबब बनता जा रहा है गौलियर जिले के उटीला थाना श्वित्र में ऐसा ही एक मामला सामने आया है जिसमें युवक ने सीने पर कट्टा लटका कर फूटू वाइरल कर दिया पुलिस ने उस पर आमस एक्ट की कारवाई कर जिल भेज दिया है जानकारी के मताविक सोंसा गाउ निवासी अंको और फविवे क्यादो अपने हतियार प्रेम के चलते मुश्किल में फसा है दरसल पिछले दिनों सोशल मेडिया पर युवक ने अपने सीने पर एक नहीं दो दो कट्टे रहकर फोटो खिचवा कर उसे वाइरल किया था यह वाइरल फोटो पुलिस अफसरों के पास भी पहुँचा था इसके बाद आरूपी की तलाश शिरू हुई पुलिस को जांच में पता चला है कि यह युवक सोशा गाउं का रहने वाला विवेक और्फ अंको यादो है इसके बाद पुलिस ने उसे ग्रफतार किया और उसके कबजे से फोटो में दिख रहा दीसी तमंचा भी बारा मत किया अंको के खलाफ आमस एक्ट का मुकदमा दर्श किया गया है अब पुलिस फोटो में देख रहे दूसरे युवक की तलाश में जुट गई है पुलिस ने युवाओं को आगाह किया है कि वह इस तरह के सस्ती लोग प्रेता वाले फोटो न खिचवाए यह कानूनी अपराद है ऐसा करना उनके लिए घातक साबित हो सकता है S.D.O.P. संदोश पटेल ने बताया कि युवक के खलाफ कारवाई की गई है इस तरह हधियारों का प्रोदर्शन करियर को बरबाद कर सकता है एक फोटो हमारे उटीला थाना प्रवारी को मिली जिसमें एक युवक कट्टे को चाती पे लगाए हुए टांगे हुए तावीच की तरह है इसे जब पहचान की गई तो सौसा गाओं का रहने वाला निकला जिससे पुलिस ने तलास किया तो उसके कबजे से एक कट्टा बरामद हुआ है और सबैत कट्टे पर आम सेक्ट के तहदा अपरात पंजीवत कर उसे मनिन्याले पेस्ट किया गया है और जो भी नए लड़क काम, सबैद, कट्टा या लाइसेंसी हो इसके जाब पोटो के जाकर वाइरल कलना ये कानूनी रूप से भी अवैद है और नैतिक रूप से भी अच्छा नहीं है सोने एबम चान्दी के आवुशडों की अनुपम शंकला, लक्ष्मी नारांड जोलर्ड, संबून हॉल्मार्ग जोलरी, एंटी, कुंदर, ओल्की, इटालियन जोलरी, आईजी आई द्वारा प्रमाडिर, टाइमाइंड जोलरी एबम राशिरत्न हमारा पता है मेडिकल कॉलेज के आगे तिली रोड सागर